Hello friends, welcome to my YouTube channel Sujeet Kumar Stambh classes Goh. आज फिर से हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के आ गए हैं। तो यह जो होने वाला वीडियो है वॉइस का वीडियो होने वाला है। आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और लास्ट तक देखें, आपको इतनी अच्छी प्रैक्टिस होगी। हमने आपको वॉइस पढ़ा दिए हैं, ठीक है ना, हम वॉइस का कॉन्सेप्ट पढ़ा चुके हैं। तो आप वॉइस का प्रैक्टिस कीजिए कि कैसे कैसा क्वेश्चन आ सकता है। तो यह जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है इसमें सभी तरह के क्वेश्चन करवाया जाएगा, ठीक है ना। आप जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन की जो संख्याएं हैं वही बढ़ती जाएगी और एक से एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अगर आप इस प्रैक्टिस सीरीज को अगर ज्वाइन करते हैं तो आप देखिए क्या क्या चीज़ फ़ायदा होने वाली है। एक तो है कि आपका टेंस वाइज आपको देंगे प्रैक्टिस करने के लिए, प्रेजेंट टेंस हुआ, पास्ट टेंस हुआ, फ्यूचर टेंस हुआ, है कि नहीं, इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद जो इम्परेटिव से आएंगे, जो भी इम्परेटिव सेंटेंस से जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आएगा। फिर जो स्पेशल जो रूल होते हैं वॉइस बनाने का, उससे भी क्वेश्चन आएगा और सारा के सारा मैं क्वेश्चन करवाऊंगा। और इन सारा क्वेश्चन करवाने के पश्चात हम आएंगे वहाँ पे जहाँ पे Bihar board में क्वेश्चन पूछ दी गई है, ठीक है ना, वहाँ पे हम लोग पहुँचेंगे। जितना जो Bihar board में प्रश्न पूछा गया है वो क्वेश्चन करवाएंगे। और उसके बाद जितना sent-up exam में लगभग 2017, 18, 19, 20, 21, 16 में पूछा गया है वो भी हम क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। और जितना जो Bihar board के द्वारा पूछा गया है, ट्वेल्थ में पूछा गया हो, चाहे टेंथ में पूछा गया हो, चाहे इलेवेंथ में पूछा गया हो, चाहे नाइन्थ में वॉइस पूछा गया हो, वो सारा के सारा मेरे पास संग्रह है। वो सारा के सारा मैं आपको जो है से वैसे वॉइस करवाने की कोशिश करवाऊंगा, ठीक है ना। तो वो चीज़ होगा। जितना अब तक मॉडल सेट निकली है उसमें जो क्वेश्चन जो वॉइस का डाला गया है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उस क्वेश्चन को भी करवाई जाएगी, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। तो इस तरह से सारा के सारा क्वेश्चन का लिमिटेशन जो है इसमें बांध दूंगा और इससे इतनी फ़ायदा होने वाला है, इतना फ़ायदा होने वाला है कि इसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं कि कितना फ़ायदा होने वाला है, है कि नहीं। तो उसके बाद आप देखेंगे कि क्या बात है। आप जो है सो जल्दी से क्लास में जुड़ जाइए, ठीक है। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी विद्यार्थी जो हैं से जुड़ सके और इसका फ़ायदा उठा सके और इस क्लास का आनंद ले सके। बहुत ही आसान से, बहुत ही सरलतम भाषा में, बहुत ही आसानी से बतलाई जाएगी। हमने जो ऑफलाइन क्लास में है जो वॉइस का कॉन्सेप्ट बता चुके हैं, ठीक है ना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट और जो भी कुछ बाकी हैं वो भी मैं बतला रहा हूँ अभी तक, ठीक है ना। तो हम साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करवाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखें, आप छोड़े नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करें, क्योंकि फिर आपका समय निकल जाएगा तो फिर बहुत मुश्किल होगी, ठीक है। तो आप जुड़िए।
मैं जो लेकर चलूँगा बिल्कुल एकदम लो सेंटेंस से लेकर के हार्ड सेंटेंस की ओर हम लोग बढ़ेंगे। हम इस तरह से सीरीज तैयार कर रहे हैं, ठीक है ना। आप धीरे धीरे जो है से कितने विद्यार्थी जो है से लो भी नहीं कर पाते हैं तो उन लोगों के लिए भी चाहिए, और जो हाई क्वालिटी के विद्यार्थी इंटेलिजेंट है उनके लिए भी क्वेश्चन लाएंगे, है कि नहीं। जो अल्ट्रा हाई के इंटेलिजेंट है तो उनके लिए भी क्वेश्चन आएगा, मतलब एक से एक क्वेश्चन आएगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन का भरमार है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, बीज मेक हनीज। तो मधुमक्खी बनाती है क्या? हनी बनाती है, मतलब कि मध बनाते हैं, ठीक है ना। तो मधुमक्खियाँ क्या बनाती है? बहुत ही अच्छा मीठा मध बनाती है, ठीक है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं मित्रों कि इसका जो पैसिव वॉइस बनाना है, आप आंसर सबसे पहले कमेंट कीजिए कि कौन सा सही उत्तर होगा। आपको सबसे पहले देखना रहता है कि सब्जेक्ट कौन है और ऑब्जेक्ट कौन है, ठीक है। और यह क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, we one है, we one या वी फाइव आता है तो क्या होगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का होगा, ठीक है। चलिए, निगेटिव रहता है तो डू या ड, डू या डज प्लस नोट हो जाता है, चाहे इंटरगेटिव रहता है तो डू या does plus subject plus V one हो जाता है, ठीक है कि नहीं। फिर डू या does plus subject plus negative plus V one हो जाता है। इस तरह से स्ट्रक्चर चलती रहती है, तो इन सारे प्रश्नों का जवाब आपको मिलेंगे, ठीक है ना। इस तरह से क्वेश्चन आपको रेडी किया गया है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है बीज मेक हनी। तो यहाँ पे जो बनाया जाएगा उस सब देख सकते हैं कि हनी ऑब्जेक्ट है, हनी क्या है, ऑब्जेक्ट है, और बीज क्या है मित्रों, मधुमक्खी सब्जेक्ट है। तो आप देख सकते हैं मित्रों कि ऑब्जेक्ट का क्या बनाना है, सब्जेक्ट। तो हनी जो है सब्जेक्ट में आएंगे तो हनी हनी सब में है, चलिए कोई दिक्कत नहीं। हनी क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब क्या लगना चाहिए मित्रों, सिंगुलर लगना चाहिए। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो एम is are में से कुछ होगा, तो वाज तो होगा नहीं, तो पहला तो ऐसे ही आंसर गया काम से ऑप्शन। तो हनी सिंगुलर है तो वर्ब लगना चाहिए सिंगुलर, is होना चाहिए, इज होना चाहिए, तो आर गया काम से, ठीक है। तो देखिए भाई is is, तो हनी इज। उसके बाद पैसिव वॉइस का सातवां पहचान है कि we three होनी चाहिए, तो हनी इज क्या होना चाहिए, मेड, ठीक है ना। तो we three, यहाँ पे we one है, मतलब ही गलत हुआ। कहने का मतलब क्या हुआ कि बी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है ना। तो honey is made by bees, मतलब मधुमक्खी जो बनाई जाती है वो किसके द्वारा बनाई जाती है मित्रों, तो मधुमक्खियों के द्वारा बनाई जाती है, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अगला जो क्वेश्चन है मित्रों, आप देख सकते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है। आप आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए, देख करके आंसर कमेंट कीजिए दूसरा नंबर क्वेश्चन का। देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए और आंसर कमेंट कीजिए। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए मैं पाँच से दस सेकंड दूंगा, उसके बाद अपने बनाइएगा, उसके बाद फिर हम आपको बताएं।
चलिए देखिए क्वेश्चन तो दूसरा है, दे प्ले बिलियर्ड्स, वे लोग खेलते हैं, क्या खेलते हैं? बिलियर्ड्स। तो बिलियर्ड्स एक प्रकार की गेम है और यह जो है गेम का नाम है तो यह सिंगुलर होगा, तो बिलियर्ड्स के साथ क्या लगना चाहिए? सिंगुलर वर्ब लगना चाहिए। देखिए में लग रहा है कि प्लूरल है तो लोग क्या कर देंगे, प्लूरल में टिक मार देंगे, आर लगा देंगे। प्लूरल तो वेयर भी है, लेकिन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होने की वजह से न वाज होगा न वेयर होगा, तो डी और सी तो ऑप्शन ऐसे ही कट गई, बाकी बची इधर तो बिलियर्ड्स सिंगुलर है तो वर्ब लगना चाहिए सिंगुलर, तो इज होगा भैया, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। हमने ठीक बतलाया था ना कि सिंगुलर वर्ब कैसे पहचानी जाती है, जिस वर्ब के अंत में एस रहता है वो सिंगुलर होता है, तो इसमें एस लगा हुआ है तो सिंगुलर है कि नहीं है, तो billiards is, uh, played by them, मतलब बिलियर्ड्स जो गेम है वो खेला जाता है किसके द्वारा, उनके द्वारा खेला जाता है। आप जल्दी से अभी आंसर कमेंट कीजिए, ये जो है इसका तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, billiards is played by them, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ कि तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर कमेंट कीजिए, आपके इसके लिए पाँच सेकंड का टाइम दिया जाता है। चलिए देखिए जो तीसरा क्वेश्चन है, आई रीड टू स्टेट्स, मैं पढ़ता हूँ, कितने राज्यों को पढ़ता हूँ, टू स्टेट्स मतलब दो राज्यों को। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा क्या हो जाएगा, टू स्टेट्स जो है एक नोवेल का नाम है। आप देख रहे हैं अगर किताब का नाम रहेगा ना तो जो पहला लेटर होता है ना कैपिटल होता है, देखो टी भी कैपिटल है एस भी कैपिटल है, मतलब कोई बुक का नाम है, ये पहचानने का आइडिया है। अगर दो राज्यों की बात करती तो यहाँ पे ऐसे लिखता, छोटका टी भी लिखते हैं, टी डब्ल्यू ओ लिखते हैं, लेकिन बड़का टी में है। एक नोवेल का नाम है, एक उपन्यास है, ठीक है ना, टू स्टेट्स, ठीक है। तो यहाँ पे टू स्टेट्स एक ओहो अगर उपन्यास के नाम है, ठीक है, तब तो यह सिंगुलर है। तब जब सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वर्ब सिंगुलर लगनी चाहिए। यहाँ पे प्लूरल है गलत, यहाँ पे सिंगुलर है सही, यहाँ पे प्लूरल है गलत, यहाँ पे सिंगुलर है सही, लेकिन यह प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, इसलिए क्या होगा, ये गलत, क्या होगा, बी ऑप्शन सही। तो two states is read by me, तो रेड का V two V three same होता है, रीड रेड रेड, ठीक है, स्पेलिंग सेम होती है, ठीक है। अब जो हम लोग चलते हैं चौथा क्वेश्चन की ओर। चौथा क्वेश्चन देखते हैं आप कितना जल्दी सही जवाब देते हैं। चौथा क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट कीजिए, ठीक है ना, चौथा क्वेश्चन का। तो चौथा क्वेश्चन का आप जल्द से जल्द आंसर कमेंट करें कि क्या होगा सही जवाब इसका। लिखा हुआ है he looks after his grandparents, मतलब वह जो है से देखभाल कर-, करते हैं हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता को। तो आप आंसर जल्द से जल्द कमेंट करें, आपको पाँच मिनट का टाइम दिया जाता है।
पाँच मिनट का टाइम दिया जा रहा है आपको, ठीक है ना। तो आप जल्द से जल्द आप आंसर कमेंट कीजिएगा। तो देखिए पाँच मिनट का नहीं, पाँच सेकंड या दस सेकंड का बोल रहे थे। तो he looks after his grandparents. आप जानते हैं कि लुक आफ्टर के मतलब होता है देखभाल करना होता है, take care of. Look after मतलब क्या होता है? टेक केयर ऑफ होता है। लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है मित्रों? टेक केयर ऑफ होता है, take care of, take care of मतलब देखभाल करना, लुक आफ्टर मतलब। लुक आफ्टर एक फ्रेज, ठीक है ना, जैसे लुक आफ्टर होता है उसी प्रकार से लुक इनटू होता है। लुक इनटू मतलब क्या होता है? इन्वेस्टिगेट करना, मतलब जांच पड़ताल करना, ठीक है ना। देखिए एक होता है ना लुकअप होता है, ठीक है ना। डिक्शनरी में आप शब्दों को खोजते हैं तो क्या इस्तेमाल करते हैं? लुकअप, ठीक है। अगर आप लुक इन करते हैं मतलब सर्च करते हैं, किसी चीज़ का क्या करते हैं? सर्च करते हैं, ठीक है। अ, तो इस तरह से फ्रेजल वर्ब होती है, आप याद किए होंगे फ्रेजल वर्ब। पुट आउट मतलब क्या होता है? एक्सटिंगस होता है, मतलब बुझा देना होता है, ठीक है। पुट ऑफ मतलब क्या होता है? पोस्टपोन्ड करना होता है, मतलब स्थगित करना होता है, है कि नहीं। तो ये सब फ्रेजल वर्ब ना आपको याद रखने पड़ेंगे में, ठीक है। स्टैंड बाय, स्टैंड बाय मतलब क्या होता है? सपोर्ट होता है, सपोर्ट मतलब समर्थन करना होता है। तो ये भी क्या है? एक फ्रेजल वर्ब है। तो चौथा क्वेश्चन जो था, he look after his grandparents, तो लुक के साथ जो आफ्टर प्रीपोजिशन एक तरह की एक फ्रेजल वर्ब है, तो ये साथ में ही आएगा। ये जो लुक वर्ब है इसका भी थ्री होगा, बाकी ये साथ में आएगा, उसके बाद फिर इसके बाद भी बाई आएगा। आप ऐसा ना समझिएगा कि लुक के बाद बाई कर देंगे, ये लुक आफ्टर साथ में रहेंगे, उसके बाद बाई आएगा। तो आप ध्यान दीजिएगा इस चीज़ों को। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो है his grand parents है, ये लुक आफ्टर एक फ्रेज है, ठीक है ना, इसलिए क्या है उसका एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो his grandparents, his grandparents, his grandparents मतलब उसके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, हिज ग्रैंड पेरेंट्स, उसके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं ना, उसके जो क्या है ग्रैंड पेरेंट्स। आप जानते हैं कि पेरेंट्स जो है ना वो प्लुरल होती है, तो वर्ब क्या लगनी चाहिए? प्लुरल। तो आर प्लुरल है सही है, इज सिंगुलर है गलत है, आर प्लुरल है सही है, इज सिंगुलर है गलत है। अब देखना है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में आर तो लग गई, ठीक है, his grandparents are, V three चाहिए तो लुक का वी थ्री क्या होता है? लुक्ड होता है, यहाँ पे क्या है? लुक्ड है, ठीक है। आफ्टर होना चाहिए, आफ्टर दिया है तो आफ्टर होना चाहिए, आफ्टर दिया है, ठीक है।
बाय हिम है, ठीक है, तो बाय हिम है, लेकिन कहीं ना कहीं तो मिस्टेक है। यहाँ पे सी ग्रैंड पेरेंट्स दिया है, जबकि होना चाहिए his grandparents, his grandparents होना चाहिए, तो यहाँ सी ग्रैंड पेरेंट्स दिया है। यहाँ पे क्या है, बिल्कुल मिस्टेक है। आप ऐसा कभी मत कीजिएगा कि हिज ग्रैंड पेरेंट्स है तो हिज का क्या कर दीजिएगा, सी, या फिर ही कर दीजिएगा, ठीक है ना। हिज का आप ही कर दीजिएगा, आप ऐसा कभी नहीं कीजिएगा। हिज एक पजेसिव एडजेक्टिव है ग्रैंड पेरेंट्स का, ठीक है ना। और पेरेंट्स का भी एक एडजेक्टिव क्या है, ग्रैंड है, और पेरेंट्स का ही क्या है, एडजेक्टिव हिज है, ठीक है। पेरेंट्स नाउन है, नाउन की ही विशेषताएं दोनों बता रही है, ग्रैंड भी पेरेंट्स का ही और हिज भी पेरेंट्स का है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं चौथा का सही उत्तर क्या होगा। सही उत्तर क्या हो जाएगा मित्रों, his grandparents are looked after by him, मतलब ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं पांचवा क्वेश्चन की ओर, और इसका आप सही जवाब दीजिए कि कौन सा सही उत्तर होंगे, ठीक है ना। पांचवा, तो आप सही जवाब देने की कोशिश करें आप लोग। हम पाँच सेकंड का टाइम देते हैं, आप लोग जल्द से जल्द आप आंसर कमेंट करेंगे। देखते हैं कौन सही जवाब दे पाते हैं। हम्म, तो इसका जो सही जवाब होगा ना, you always hurt your parents, मतलब तुम अपने माता पिता को, तुम योर पेरेंट्स अपने माता पिता को हर्ट करते हो, चोट पहुंचाते हो। ऑलवेज मतलब हमेशा, तुम अपने माता पिता को ना हमेशा चोट पहुंचाते हो। तो यहाँ योर पेरेंट्स ऑब्जेक्ट हुआ, चूँकि यहाँ पे हर्ट क्या हुआ, यहाँ पर जो हर्ट हुआ वर्ब हुआ। ऑलवेज तो यहाँ पे क्या है, एडवर्ब है, हमेशा, ठीक है ना। कैसे भाई, तो हमेशा, तो ये तो एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो योर पेरेंट्स क्या है मित्रों, ऑब्जेक्ट है, तो योर पेरेंट्स ही क्या बनेगा, सब्जेक्ट। तो योर पेरेंट्स सब में है, ठीक है, अभी तक तो कोई गलती नहीं हुई। योर पेरेंट्स, पेरेंट्स होता है पूरा प्लूरल होता है, पेरेंट्स जो क्या होता है, प्लूरल होता है। देखिए आप पेरेंट और पेरेंट्स में अंतर बता पाएंगे। देखिए एक और मैं नई बात बता दे रहा हूँ, पेरेंट और पेरेंट्स में अंतर। जब एस लगा रहे तो क्या मतलब होता है, एस नहीं लगा रहे तब क्या मतलब होता है। पेरेंट का मतलब होता है माता या पिता, माता या पिता, और पेरेंट्स का मतलब होता है माता पिता, मतलब दोनों की बात हो रही है। तो यहाँ पर पेरेंट्स है मतलब प्लूरल की बात हो रही है, तो प्लूरल वर्ब लगेगा तो आर सही है, इज गलत, आर सही है, वाज गलत, ठीक है, सिंगुलर है। हमने बतलाया था कि जिस वर्ब के अंत में एस लगल रहे वो सिंगुलर होता है, जिस वर्ब के अंत में एस ना लगल रहे वो प्लूरल होता है।
इसमें एस लगल था, इसमें एस लगल था, सिंगुलर। आर आर क्या होगा? प्लूरल। तो योर पेरेंट्स आर क्या होगा? ऑलवेज हर्टेड नहीं होता है, हर्ट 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 होता है। इसका जो we to we three या we one same होता है, हर्ट होता है। तो आप हर्टेड नहीं करेंगे, नहीं तो आपका गलत हो सकता है। इसलिए मैं इस तरह के क्वेश्चन का मैंने चयन किया है। Your parents are always hurt by, जो सब्जेक्ट है क्या बन जाएगा? ऑब्जेक्ट। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो पांचवा का बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। Your parents are always hurt by you. अब छठा नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, कौन सा सही जवाब होगा। छठा का आप लोग जवाब दीजिए, पाँच सेकंड का आपको टाइम देते हैं। देखिए तो छठा नंबर जो क्वेश्चन है इसका सही जवाब क्या होगा कि सी नोज हिम, वह उसे न जानती है। सी नोज हिम, वह उसे जानती है, ठीक है। तो आप जानते हैं मित्रों कि हिम है ऑब्जेक्ट, हिम क्या है? ऑब्जेक्ट। तो ये सब्जेक्ट होना चाहिए, तो सब्जेक्ट हो गया ही, चलिए ही, सी नहीं होगा, हिम का ही होगा, ही होगा, ठीक। ही के साथ ना आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो हेल्पिंग वर्ब के रूप में एम is are आता है, तो ही सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर लगेगा, मतलब इज सही है, इज सही है, इज सही है, ठीक है। इसके बाद we three होनी चाहिए, तो नॉन सही है, नॉन सही है, नॉन सही है, सही। इसके बाद जो प्रीपोजिशन आती है वह बाई नहीं आता है, गलत है, ये टू सही है, टू सही है, हाँ, हाँ। नॉन टू होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सी है तो सी का हर होता है और ही का हिम होता है, तो यहाँ पे सी है तो हर होना चाहिए, मतलब ई सही है और ई गलत है। फाइनली बी ऑप्शन क्या हो गया? सही हो जाएगा। तो छठा का बी ऑप्शन क्या हो गया मित्रों? सही हो जाएगा। He is known to her, he is known to her. समझ गए कि नहीं समझ गए? ही इज नॉन टू क्या होगा? हो जाएगा। तो इस बात को आप समझ सकते हैं मित्रों, कितनी मैं अच्छी तरह से शालीनता के साथ मैं जवाब दे पा रहा हूँ। अगर और स्पीड आपको चाहिए और स्पीड करवाना है क्लास, तो आप कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि क्लास कैसी लग रही है, या फिर और स्पीड हो करने की ज़रूरत है, या फिर यह गति सही है, ठीक है। आपको जो सोचने का मौका दिया जा रहा है वो सही है, या फिर स्पीड में करके बताता जाऊँ, ठीक है। तो छठा क्वेश्चन का बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कुछ वैसे वर्ब होते हैं जो स्पेशल प्रीपोजिशन लेते हैं पैसिव वॉइस में, जैसे जो मैरी होता है, मैरी मतलब शादी करना, तो मैरी का जो होता है ना वी थ्री बनाएगा तो क्या होगा, मैरिड होगा। और जब जैसे मैरिड होती है तो यह टू प्रीपोजिशन लेती है पैसिव वॉइस में। मैरिड तो आपका पास्ट इंडेफिनिट भी होगा, वी टू लेगा, लेकिन यह पैसिव वॉइस रहेगी ना तो टू प्रीपोजिशन लेता है मैरिड। जो फील्ड होता है ना फील्ड, तो यह विथ प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है। एक सरप्राइज्ड होता है, सरप्राइज्ड क्या लेता है, सरप्राइज्ड जो है से एट प्रीपोजिशन लेता है। ये सब बाई नहीं लेते हैं भाई, एट लेते हैं, ठीक है ना। और जैसे कि मैं बात करूं एमेज्ड होता है, तो एमेज्ड क्या होता है, एट लेता है, क्या लेता है, एट लेता है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं surprised at, amazed at, astonished at, annoyed at, ये सब ना एट प्रीपोजिशन लेते हैं। तो आप लोग समझ रहे हैं भाई कि उसी प्रकार से नो क्या होता है, नॉन टू प्रीपोजिशन लेता है, क्या लेता है, नॉन टू प्रीपोजिशन लेता है। तो इस तरह से प्रीपोजिशन लेता है अलग अलग तरह के, इसलिए आप इस बात को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इनगल्फ्ड इन लेता है, तो अलग अलग तरह से प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है। तो आज हम चाहते हैं कि क्लास जो है यहीं रहे और अगले क्लास में हम करवाएंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का पैसिव वॉइस, ठीक है। तो इतना ही आज रहने देते हैं इस क्लास में, ठीक है। फर्स्ट दिन है तो बढ़िया से आप लोग स्टेबल हो जाइए, आदत बना लीजिए पढ़ने लिखने का। देखिए भाई, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के शेयर कीजिएगा तो हमें भी जुनून उत्पन्न होती है कि हाँ भाई बच्चे पढ़ लिख रहे हैं, तो हमको बनाना चाहिए, एक से एक प्रैक्टिस करवाना चाहिए। अगर मैं श्योरली बोल रहा हूँ कि अगर आप इस प्रैक्टिस को ज्वाइन कर लिए ना, वहाँ से क्वेश्चन जीवन में कभी नहीं छूटेगा, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई पैसा नहीं लग रहा है यूट्यूब पर, ठीक है ना। कोई किसी प्रकार की कॉस्ट नहीं लगेगी, आपको बिल्कुल मुफ्त में दिया जाएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपको ऐप पर बुला करके पैसा लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप फ्री में बिल्कुल यूट्यूब पर पढ़ते रहे, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके बदले में मैं केवल यही मांग रहा हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें ताकि सबका भला हो जाए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जा रहा है, ठीक है। जितना आप लोग शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा जब पढ़ने लगेंगे बच्चे, ठीक है, तो यूट्यूब पर जो है सो फिर आगे चल कर के फिर क्या करवाएंगे, कॉन्सेप्ट विथ प्रैक्टिस, कॉन्सेप्ट भी पढ़ाया जाएगा, फिर प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, ठीक है ना। वैसे अगर आपको पढ़ना है बहुत बेहतरीन तरीके से वैसे पढ़ना है तो अगर नज़दीक है तो आप आ सकते हैं गो ऑफलाइन क्लासेज में, स्तंभ क्लासेज को, है ना। ट्वेल्थ क्लास में आप आ सकते हैं, इलेवन ट्वेल्थ, या कंपटीशन में भी पढ़ना है तो कंपटीशन में भी आ सकते हैं, ठीक है। वहाँ भी सारे विषय होती है।
साइंस के लिए भी अलग शिक्षक है, इंग्लिश के लिए भी अलग शिक्षक हैं, आर्ट्स के लिए भी अलग शिक्षक हैं और मैथ के लिए भी अलग शिक्षक हैं, रीजनिंग के लिए हैं, ठीक है, मैथ रीजनिंग का है अलग शिक्षक है। तो इस तरह से आपको बेहतरीन नए अंदाज में पढ़ाई होगी, इसलिए आप सबसे पहले विश्वास कीजिए, वी बिलीव, ठीक है ना, यू अचीव, वी अचीव। हम लोग सबसे पहले विश्वास करें, उसके बाद फिर हम प्राप्त करें। तो इस बात को आप समान ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एक ही सिद्धांत है, the only name of success, सफलता केवल एक नाम, ठीक है। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। Thank you for watching video. कैसा लगा आप जरूर आंसर कमेंट में लिखिएगा, और कैसा वीडियो लगा और क्या इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है सारा का सारा बता सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching video.